Hello, this is the question number two C, it is a और क्वेश्चन, मतलब ये आपको और में मिलता है जो कि आपके लिए विंड लोड एनालिसिस के लिए है। तो अगर आप चाहते हो कॉलम डिजाइन करना तो कॉलम डिजाइन करिए, या तो एग्जाम में आपको और में मिलता है आपको विंड एनालिसिस या विंड लोडिंग कैलकुलेशन। तो देखते हैं डेटा में क्या दिया है। Multi storey braced G plus six building है, मतलब टोटल फ्लोर हुए उनके सेवन फ्लोर। इंपॉर्टेंट बिल्डिंग है, मतलब कि आपको जो कंसिडरेशन करनी है इंपॉर्टेंस, और थर्टी मीटर की हाइट दी हुई है, is having a plan dimension twenty by twenty, मतलब कि स्क्वायर बिल्डिंग दी है। तो यहाँ पे एक चीज़ समझ लेना बहुत आसान दिया है, ट्वेंटी बाय ट्वेंटी दिया है तो क्योंकि स्क्वायर बिल्डिंग है तो कहीं पे भी आपको डायमेंशंस को चेंज नहीं करना होगा, ट्वेंटी टू ट्वेंटी ही रखना है। बे विड्थ आपको फाइव मीटर दी है in the both direction, in both direction. So the good sorry the ground floor height is five metre. तो ये चीज़ एक ध्यान में रखना है, मैं बताऊंगा आपको कहाँ पे वो काम आने वाली है। And the all other floor height is four metre. So बाकी जो फ्लोर है वो फोर मीटर के हैं, तो फोर इंटू सेवन अगर हम करते हैं तो ट्वेंटी एट मीटर हो जाते हैं, बट ये ग्राउंड फ्लोर का एक मीटर ज़्यादा है तो ट्वेंटी नाइन मीटर हुआ। अब देखते हैं टोटल दिया है आपको थर्टी मीटर, तो यहाँ से आपको समझना है कि पैरापेट वेल वॉल जो हाइट दी है वो वन मीटर यहाँ पे दी गई है, बट कभी-कभी नहीं देते तो वो आपको कंसीडर करनी होती है। फिर से एक बार रिपीट करके बताता हूँ, ये four into seven twenty eight और एक ये मीटर, एक मीटर ज़्यादा है तो ट्वेंटी नाइन मीटर हुआ, तो एक मीटर आपके पास अभी भी बाकी है, जो होगा वो पैरापेट हाइट होगी, अगर नहीं दिया है तो वो आपको कैलकुलेट करना होता है। अब बात करते हैं the building is located Ahmedabad under the terrain category two. ये चीज आपको काम आने वाली है विंड वेलोसिटी के लिए। बेसिक विंड स्पीड जो होती है वो हमें फाइंड करनी होती है as per the city location. तो सिटी अहमदाबाद है तो उनसे कंसिडरेशन हम करेंगे अहमदाबाद, उनके सामने जो भी बेसिक विंड स्पीड होगी वो हम कंसिडर करेंगे। और ये कैटेगरी टू का मतलब होगा आपको जब भी टेरेन फैक्टर फाइंड करते हैं हम वहाँ पे similarly upward slope is less than three three degree, तो ये सबसे अच्छा काम है आपके लिए। अगर थ्री डिग्री से ज़्यादा देते हैं यहाँ पे, ये चीज़ याद रखना, तो आपका काम बढ़ जाता है। जब जब आपको, अगर आप देखो ये भी चीज़ मैं आपको कंडीशन में बताता हूँ। अब फॉर एग्जांपल आप दोनों, दोनों क्वेश्चन आपको आते हैं, एक कॉलम डिजाइन है और एक ये क्वेश्चन है, तो आपको करना क्या है, अगर, अगर आपको कॉलम डिजाइन में और इनमें से चूज करना है तो आप सबसे पहले ये देखिए कि लेस देन थ्री डिग्री दिया है क्या। अगर यस है, लेस देन थ्री डिग्री है, then you can choose this question. But अगर यहाँ से ग्रेटर देन थ्री डिग्री दिया है और दोनों क्वेश्चन आपको पसंद है, आप जानते हो उनका आंसर किस तरह से कैलकुलेट करना है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप कॉलम डिजाइन के लिए जाओ। कहाँ, क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन थोड़ा बहुत आपका इंक्रीज हो जाता है। अब बात करते हैं Estimate the wind load acting on the internal frame at nodal point. Assume the depth of the foundation is 2 meter, depth of the beam is 500, sorry 500 mm, uh, and the ground beam is located at the 0.5 meter below the ground level. ये आपको काम आएगा जब भी आप काउंट करोगे नोडल फोर्सेस, तब काम आने वाला है। और ये जो इम्पोर्टेंट बिल्डिंग है तो उनकी लाइफ भी आपको दी हुई है 100 इयर्स। अगर नहीं दी है तो आप इम्पोर्टेंट बिल्डिंग जब भी आप डिज़ाइन करते हो तो उनका लाइफ स्पान बहुत ज़्यादा होता है। तो हम अगर नहीं दिया है कहीं पर, कई बार नहीं देते हैं तो वहाँ पे आपको कंसिडर करना है इम्पोर्टेंट बिल्डिंग के लिए 100 इयर्स। तो ये था आपका डेटा जो थोड़ा बहुत दिखने में लंबा है, but it is, uh, not, uh, that typical. अब सबसे पहला जो स्टेप होता है वो होता है आपका डिज़ाइन विंड स्पीड। वीबी अगर अहमदाबाद की मैं बात करूं तो आप 875 में देख लीजिएगा, अपेंडिक्स ए दिया हुआ है, अहमदाबाद है, बड़ौदा है, जो भी भुज सिटी है, तो जहाँ वहाँ पे भी आपको जनरली गुजरात की सिटी ही आपको देते हैं तो वो आपको देख लेना है। अहमदाबाद के लिए मैं ले रहा हूँ 39 जो दिया है कोड में। अब पेज नंबर 7 यही 875 में आपको मिल जाएगा। लाइफ ऑफ स्ट्रक्चर 100 इयर्स दिया है तो के वन उनके अनुसार आपको लेना है 1.06। अगर कुछ भी तकलीफ आ रही है तो मुझे बता देना ये कंसिडरेशन करने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं के टू, वहाँ पे भी पेज नंबर 8 में दिया है, ये 7 में था, उसके नेक्स्ट पेज में ही आपको के टू मिल जाएगा। वहाँ पे आपको देखना है हाइट और कैटेगरी जो आपको दी है 2, कैटेगरी 2 दी है तो उनके सामने कॉलम देखना है आपको। यहाँ पे आपको 10, 15, 20, 30 मीटर हाइट मिल जाएगी और सामने आपको one, one point zero five, one point zero seven and one point one two मिल जाएगा। अब बात करते हैं के थ्री, तो के थ्री मैंने ऑलरेडी बताया, अगर लेस देन 3 डिग्री स्लोप है तो 8 नंबर पेज पर वो लिखा हुआ है कि आपको के थ्री कंसिडर करना है 1। यही मैं बात बोल रहा था, अगर ये ग्रेटर देन 3 डिग्री है तो ये चीज़ आपको चेंज हो जाएगी, तो उस कारण ही आपका कैलकुलेशन ज़्यादा हो जाता है। इसलिए के टू के बाद जब के थ्री की बात करते हैं तब ग्रेटर देन 3 डिग्री में आपका काम थोड़ा बहुत बढ़ जाता है। तो अब बात करते हैं wind pressure and wind force के बारे में। तो विंड प्रेशर की जब मैं बात करता हूं तब आपके पास ये इक्वेशन दिया हुआ है कोड में, PD that is design wind pressure 0.6 into V Z square, और डिजाइन फोर्स के लिए दिया हुआ है। यहाँ पे आप सी एफ को अगर कंसीडर नहीं करते इनिशियल में समझने के लिए तो pressure into area that is force. अब ये सी एफ है जो कॉन्स्ट आपका कोफिशिएंट है जो पेज नंबर 35 पर उनका नोटेड किया हुआ है 875 कोड में। तो अब ए ई कहाँ से लेना है आपको, तो आपको मैंने बताया कि आपको डायमेंशन रेक्टेंगुलर नहीं दिया है, स्क्वायर दिया है।
तो अब आपके पास 20 मीटर सॉरी 20 मीटर आपकी एक पूरी लेंथ है, एक्स या वाई जो भी आप चाहो, और उनमें आपको जो एक बेस दी है वो दी है आपको 5 मीटर, तो एरिया जो आपको कंसीडर करना है वो करना है 20 डिवाइड बाय 5। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, 20 बाय 5 किस तरह से कर रहा हूँ मैं, 20 है वो है आपका टोटल लेंथ और 5 है वो बेस की लेंथ है। और पीडी जो प्रेशर हमें मिलेगा वो आप बाद में हम नेक्स्ट पेज में देखते हैं पीडी किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। अब सीएफ की बारी, तो सीएफ के लिए आपको पेज नंबर 35 में वहीं पे भी आपको एक दो पे लिए रेशियो डिसाइड करने हैं। ए बाय बी मतलब क्या होता है, एक्स में डायमेंशन वाई में डायमेंशन, उनका रेशियो फॉर एग्जांपल 1 आया है क्योंकि ये स्क्वायर बिल्डिंग दी है। एच जो है वो 30 मीटर है, बी जो मतलब कि विड्थ जो है वो आपकी 20 मीटर थे, वो आ रहा है आपका 1.5। अगर ग्रेटर देन 1 है तो वहाँ पे आपको फिगर नंबर 4 ए देखनी है, वहाँ पे दो फिगर आपको दिख जाएगी 4 ए एंड 4 बी, उसमें से आपको देखनी है 4 ए, तो वहाँ से आपको सी एफ निकालना है 1.3। ये चीज़ थोड़ी बहुत याद रखनी होगी। तो इस हिसाब से यहाँ पे हम 1.3 पुट करते हैं, तो ये जो राउंड फिगर मैं कर रहा हूँ 5.2 इंटू पी डी। अब पी डी यहाँ पे डायरेक्टली कैलकुलेट क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि पी डी का जो इक्वेशन है वो ऑलरेडी आपको मैंने बताया, वो डिपेंड करेगा आपका वी जेड पर, और वी जेड जो होता है वो डिपेंड करता है K one K two K three. अब यहाँ देख लीजिए के वन और के थ्री तो हमें फिक्स्ड है, मालूम है, पता है, 1.06 है के वन और के टू आपको मिल गया है ऑलरेडी 1। पर जब बात करते हो के टू तो it depend on your height, so that's why हमें जो एफ जो मिलेगा वो कहीं ना कहीं टेबुलर फॉर्म में काउंट करना होगा। तो इसीलिए हम नेक्स्ट स्टेज में जाते हैं टेबुलर फॉर्म में for the design of wind force. चलो, तो पहले ही बताया कि नेक्स्ट स्टेज में हमारा काम होगा कहीं ना कहीं टेबुलर फॉर्म में। तो क्या क्या कंसिडर करना है, हाइट जो आपको 10, 15, 20, 30, ये क्यों लिख रहा हूँ 10, यो ये कोई इंटरवल डिफाइन है तो यस डिफाइन है, क्योंकि जो के टू आपने लिया है वहाँ पे आपको के टू की वैल्यू वो एक सर्टेन हाइट पर ही लिखी हुई है, 10, 15, 20 एंड 30। तो इस हिसाब से हमने लिख लिया है 20, 20, 15, 20 एंड 30। अब वी बी फिक्स्ड है, वो तो हमारा चेंज होने वाला नहीं है। अहमदाबाद है तो 39, 39, 39 एंड 39, कोई भी हाइट हो वो बेसिक विंड स्पीड रहती है कॉमन। के वन फिर से बताया, के वन और K three will be constant for the all four heights, but K two जो है वो चेंज हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ तो बता दिया था मैंने के one point zero one, one point zero five, one point zero seven, one point one two, तो one point zero zero, uh, sorry, one point zero, one point zero five, one point zero seven, one point one two. तो यहाँ से आपको क्या करना है, वी जेड, वी जेड का इक्वेशन क्या है, तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ कौन सी कॉलम, लेट सपोज ये 1 2 3 4 एंड 5, तो आपको कॉलम नंबर 2 3 4 एंड 5 का मल्टीप्लिकेशन करना है कॉलम नंबर फिर से बता रहा हूँ, कॉलम नंबर 2, 3, 4 एंड 5, तो आपको वीजेड मिल जाएगा। तो वीजेड की वैल्यू मिल रही है आपको 41.34। सिमिलरली चारों के लिए आप काउंट कर सकते हो। अब बात करते हैं पीडी। पीडी का मतलब क्या है, point six V Z square. तो ये जो आपको डिजाइन विंड स्पीड मिली उसका स्क्वायर कर लिए और फिर पॉइंट सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये जो आपको मिल जाएगा वो मिल जाएगा डिजाइन विंड प्रेशर। तो 1025, 1130, 1174 एंड 1286, ये हुआ आपका प्रेशर। अब ये देखिए एफ का मतलब पहले ही मैंने इसके पहले ही पेज में लिख दिया है 5.2 इंटू पी डी। फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ ये चीज़, यहाँ पे हमने लिखा हुआ है 5.2, तो ये चीज़ ऑलरेडी हमने लिखी हुई है 5.2 इंटू पी डी। तो इस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, फाइंड कर सकते हो फोर्स की वैल्यू 5.2 से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये जो मिल जाएगा वो न्यूटन में मिलेगा आपको। उनको आपको कन्वर्ट करना है डिवाइड बाय 1000 करके इन किलो न्यूटन। तो राउंड फिगर कर दिया होगा कहीं ना कहीं, यहाँ पे देख लीजिए 5.87 था तो मैंने क्या कर दिया है 5.88 कर दिया है, तो राउंड फिगर कर दिया होगा तो कहीं ना कहीं आपको वो आसान होगा आफ्टर जो कैलकुलेशन है इसके पास बाद का जो कैलकुलेशन है उसमें। और एक दूसरी चीज़ यहाँ ही आपको कर देनी है, वो करनी है इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए। वो आपको जो नेक्स्ट फाइंड करना है नोडल फोर्सेस, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो ये है पॉइंट फिफ्टी थ्री, ये है इन दोनों का डिफरेंस पॉइंट ट्वेंटी टू, ये है इनका डिफरेंस पॉइंट थर्टी नाइन। तो ये चीज़ आपको थोड़ी बहुत समझनी होगी, यहाँ से ही वो डिफरेंस निकाल लीजिए क्योंकि वो मैं बताता हूँ आपको बहुत ज़्यादा काम आ जाएगा। ये ऑलरेडी यहाँ पे भी मैंने नो मेंशन किया है five point two into V D, और ये सब कुछ जो फॉर्मुलेशन यहाँ पे किया हुआ है ऑलरेडी मैं बता दिया, फिर भी यहाँ पे लिख के दिया है। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट आ रहा है तो मुझे ये चीज़ व्हाट्सअप के साथ स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। अब जो जो मेन चीज़ आ रही है सामने वो भी एक टेबुलर फॉर्म है, बट ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और याद रख लीजिएगा, 7 मार्क्स का क्वेश्चन है तो अगर आप फिगर नहीं ड्रॉ करते तो आपके मार्क्स कट नहीं होंगे, बट अगर आपका 7 मार्क्स के ज़्यादा है अगर आपका मार्किंग क्वेश्चन में तो आपको फिगर ड्रॉ करनी होती है, और वो भी फिगर मैं आपको बताऊंगा, बट अभी जो क्वेश्चन पूछा है इस हिसाब से मैं आपको कैलकुलेशन करके बताता हूं। तो सबसे पहले आप क्या कर दीजिएगा, ground floor, first floor, second floor, third, fourth, fifth, six and seven floor जो है वहां पे एक लिस्ट आउट कर दीजिएगा। अब मैं बताता हूं सेकंड जो कंडीशन करनी है, यहाँ पे जो वैल्यू लिखी है वो पॉइंट सेवेंटी फाइव कैसे आ रही है, इनका कैलकुलेशन यहाँ पे मैंने ऑलरेडी दिखाया हुआ है। अब देख लीजिए ये आपका 2 मीटर दिया हुआ है फाउंडेशन टोटल ग्राउंड लेवल से नीचे जो दिया है, और यहाँ पे एक बीम दे दिया है, आपको बता दिया है ये जो बीम है उनका लोकेशन क्या है। तो आपको किस तरह से काउंट करना है, पहले तो इनका सेंटर निकालना है। 2 मीटर का सेंटर होता है टू बाई टू, उसमें से ये जो चीज़ है आपको माइनस कर देनी है। तो बीम डेप्थ जो कितनी है, बीम डेप्थ वो आपने 0.5 दिया हुआ है, तो 0.5 डिवाइड बाई 2 कर दीजिए, तो ये जो 0.75 आपको मिल जाएगा। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, 2 मीटर उनका आधा कर दीजिए, फिर जो भी यहाँ पे बीम डायमेंशन दिया है उनका आधा कर दीजिए, तो आपको 0.75 मिल जाएगा। वो माइनस क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि ग्राउंड लेवल मैंने एज्यूम किया है 0 0, तो ग्राउंड लेवल 0 0 होगा तो ये डाउन में है, इसलिए माइनस पॉइंट सेवेंटी फाइव में यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो एक चीज़ आपको ये समझ में आ गई होगी 0.75 कहाँ से आया। अब ग्राउंड फ्लोर जो है वो आपका कहीं ना कहीं 5 मीटर का है, तो यहाँ 0.75 है, उससे प्लस पॉइंट प्लस फाइव कर दीजिएगा तो आपको आंसर मिल जाएगा 4.75। अब नेक्स्ट जो भी फ्लोर है वो 4 मीटर के हैं, तो इनसे ऐड कर दीजिएगा 4 मीटर, तो 8 12 16 20 24 28। I think कि ये आपको अभी समझ में आ गया होगा। अब हमें करना क्या है, लोडिंग लेवल, मतलब कहाँ से कहाँ तक ये नोड आपका काम करेगा। तो 0.2375, तो ये point two point three seventy five कहाँ से आ रहा है उनकी बात मैं कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, ये चीज़ यहाँ लिख रहा हूँ मैं। सबसे पहले तो आपने 0.75 का नीचे गए आप, तो वहाँ पे आप एक कंसिडरेशन कर सकते हो, कॉलम की जो टोटल डेप्थ थी वो आपकी 0.5 थी, तो अगर सेंटर से मैं बात करूँ तो ये 0.25 का कॉलम कट होगा। तो अब नीचे जो अगर मैं कॉलम यहाँ ये जो बीम है, बीम सी सरफेस से अगर बात करूँ तो ये मेरा है 0.5 पर ग्राउंड फ्लोर है, 0.5 पर मेरा ग्राउंड फ्लोर है, और उनके ऊपर पूरा जो मेरा फ्लोर है उनके, उनके बारे में बात करते हैं। तो अब टोटल जो हो रहा है, टोटल आपका 5 मीटर है, तो 5 में से ये जो आपका माइनस पॉइंट ट्वेंटी फाइव जो, जो पॉइंट फाइव जो आपने लिया है डेप्थ बीम का, वो आपको क्या करना है, सबसे पहले डिडक्ट करना है। तो आपके पास बचा क्या, 4.75 बना। अब 4.75 का भी आपको हाफ करना है, क्योंकि नोड के ऊपर का एक लेवल वो ऊपर के नोड का होगा और नीचे के लोड, नीचे के लिए आप नीचे का नोड पॉइंट होगा। तो 4.75 बाई टू, फिर से 5 माइनस, आपको बस सिंपल सा याद करने के लिए आप क्या कर सकते हो, 5 माइनस जो भी डेप्थ आपको दी है उसका डिवाइड बाई 2 कर दीजिए और फिर उनको डिवाइड, टोटल को डिवाइड 2 कर दीजिए। फिर से 5 माइनस पॉइंट ट्वेंटी फाइव हुआ तो 4.75 डिवाइड बाई 2 कर दीजिए, तो ये 2.375 आपको मिल जाएंगे। तो ये चीज़ हो गई पहले लोडिंग लेवल के लिए। अब जो नेक्स्ट लेवल है वहाँ से आपको क्या करना है, तो ये 4.75 है, ये 8.75, इन दोनों का एवरेज अगर आप निकालोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 6.75। फिर नेक्स्ट स्टेज में ये 10.75 कहाँ से आया, तो इन दोनों का एवरेज होगा आपका 10.75। सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, ये इनका एवरेज दिखा सकते हो, या एक अल्टरनेटिव मेथड बताऊं मैं आपको फिर से यहाँ की कैलकुलेशन के लिए आसान जो है, यहाँ जो वैल्यू है 4.75 उनका डिवाइड बाय 2 कर दीजिए तो डायरेक्टली आपको 2.375 करना मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ आपको निकल जाएगी क्योंकि ग्राउंड लेवल के ऊपर से ही हम कंसीडर करते हैं नोट को। फिर इन दोनों का एवरेज निकालोगे तो ये चीज़ मिल जाएगी, फिर इन दोनों का एवरेज ये चीज़ मिल जाएगी। तो ये आपके लिए लोडिंग लेवल फाइंड आउट करना आसान होगा। बट सही तरीका ये है, यहाँ से कैलकुलेट करो या ये इस तरह से कैलकुलेट करो, दोनों सेम है। अब बात करते हैं यहाँ पे जो लोड है के एन पर मीटर, तो वो किस हिसाब से आपको लिखना है। तो यहाँ चीज़ याद रखिएगा कहाँ तक है, ये जो लोडिंग लेवल है आपका 0 से 2.375, वहाँ पे जो प्रेशर वैल्यू था, सॉरी जो फोर्स वैल्यू था वो आप देख लीजिएगा टेबल में ऑलरेडी आगे, आगे मैंने बता दिया है, वहाँ पे आपका 5.33 था। 2 से लेके 6 तक 5.33, क्योंकि 10 मीटर तक आपको इंटेंसिटी मिल रही थी 5.33। अब यहाँ चेंज होगा क्योंकि यहाँ देखो 6.75 टू लोडिंग लेवल जो है आपका 10.75, मतलब 0.75 के लिए आपको लोडिंग चेंज करना पड़ेगा। कितना चेंज करेंगे, तो मैंने आपको ऑलरेडी एक समझ, समझा दी थी एक चीज आपको कि यहाँ पे आपको डिफरेंस देख लेना है कितना है, तो पॉइंट फिफ्टी फाइव है। कितना डिफरेंस है, पॉइंट फिफ्टी फाइव। कितने मीटर में है, 5 मीटर में। तो 5 मीटर के लिए आपको डिफरेंस कितना मिल रहा है, 5 metre, for the 5 metre difference is point fifty five. यहाँ आपको डिफरेंस कितना है, टेन, टेन के लिए है 10.75 हमें चाहिए, तो 10.75 मतलब कि 0.75 के लिए कितना, तो ये अप्रोक्सीमेटली काउंट किया है मैंने, 0.1 मिल रहा था, तो 0.1 हमें ऐड कर दिया 5.33 में, तो 5.43 आपका लोड मिल गया। तो अब ये चीज़ समझ में आ गई होगी। सिमिलरली अगर हम बात करें नेक्स्ट लेवल में, तो 10 से 14 में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। 10 से 14 में 10.75 और ये आपका 14.75, तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली 5 पॉइंट, यहाँ पे क्या कर सकते हो, 5.88 आपके 15 मीटर में है, तो उससे थोड़ा बहुत आपको अगर एग्जाम के लिए कैलकुलेशन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको उससे थोड़ा कम कर देना है कैलकुलेशन एवरी टाइम। यहाँ ये जो वैल्यू मैंने फाइंड आउट की एवरी टाइम वो करनी नहीं होगी, नहीं तो क्या होगा आपके लिए काम बढ़ जाएगा आपका। सिमिलरली 14.75 से 18.15 के लिए ये था आपका वैल्यू 5.88। अब 18 के लिए आपको वैल्यू है, आप टेबल में देख लीजिए 6.1, तो आप 6.1 के लिए फिर से काउंट करना होगा, तो 6.1 के लिए मैं काउंट नहीं करूँगा, अप्रोक्सीमेटली उससे थोड़ी बहुत कम मैं वैल्यू एग्जाम में अगर कैलकुलेट कर रहा हूँ तो या तो आप इंटरपोलेशन कर सकते हो, बट वहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। तो इस तरह से ये वैल्यू आप फाइंड आउट कर सकते हो। अब लास्ट वैल्यू जो नोडल पॉइंट फोर्स होता है 5.33 इंटू ये जो आपका डिफरेंस था 2.375 वो मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये नोड लोड मिल गया आपको जो ग्राउंड लेवल के नोड पर मिल जाता है। नेक्स्ट सिमिलरली अगर यहाँ पे आप फाइंड करते हो इन दोनों का डिफरेंस तो मल्टीप्लाई विद 5.33 आंसर आपको मिल जाएगा 23.32। Similarly all the nodal point load के लिए ये आप कर सकते हो। अगर 7 मार्क्स के लिए पूछा है तो आपको कोई भी ड्राइंग करने की ज़रूरत नहीं है, अगर 7 से ज़्यादा पूछते हैं तो ही आपको ड्राइंग करना होता है। तो आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। फिर से बता रहा हूँ, अगर कोई भी डिफिकल्टी है तो वो आप व्हाट्सअप कर सकते हो। Thank you.